Good morning students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths for academy में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे cbse का सैंपल क्वेश्चन पेपर 2023-24 के लिए और class 10 इसका बेसिक Maths पेपर solution है यहाँ पे हमारे सामने। तो इसको हम आपको solution कराने वाले हैं क्वेश्चन पेपर को, और ये 80 मार्क्स का पेपर होता है और 3 घंटे इसमें लगते हैं। यहाँ पे इसमें 5 सेक्शन होंगे, ए बी सी डी और ई, 5 सेक्शन इसके अंदर होंगे। और यहाँ पे 1 मार्क्स क्वेश्चन होंगे इसके अंदर, बीस पाँच क्वेश्चन होंगे दो दो मार्क्स के, यानी कि 2 मार्क्स के दो पाँच क्वेश्चन होंगे, और 6 क्वेश्चन होंगे 3 मार्क्स के, और 4 क्वेश्चन होंगे यहाँ पे 5 मार्क्स के। इसके बाद में सेक्शन ई में 3 क्वेश्चन होंगे केस, केस स्टडी वाले, और उसमें 2 सवाल एक एक मार्क्स के होंगे, और एक जो सवाल होगा एक वो 2 मार्क्स का होगा। तो ये टोटल जो क्वेश्चन की टाइप है, सेक्शन की टाइप है, वो तो ये होगी आपकी। तो इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, और इससे पहले हम आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन किस तरीके से हल करेंगे, तो ये सेक्शन ए हमारे सामने। तो यहाँ पे हमारा सवाल कह रहा है, एक क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है सेक्शन फर्स्ट का, if two positive integers A and B are written as a is equal to x raised power 3 y raised power 2 and b is equal to x into y raised power 3, where x y are the prime number. X y क्या है, प्राइम नंबर है, और इनका हमें एच सी एफ फाइंड करना है। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम a is equal to x raised power 3 y raised power 2, पहले हमने इसको यहाँ कॉपी कर दिया, इसके बाद में हम b को लिख सकते हैं। B की वैल्यू जो हमें दे रखी है वही सेम एज it is हमने यहाँ पे कॉपी कर दी, x into y raised power 3, तो ये हम इसको लिख देंगे। इसके बाद में हम इसके फैक्टर्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके फैक्टर्स होंगे, यानी कि इसका मीन्स x की पावर 3 है तो इसको यानी कि हम 3 बार मल्टीप्लाई लिख सकते हैं। तो x into x into x और y 2 टाइम्स है तो y into y हम इसको लिख सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे इसको भी हम लिख सकते हैं, b, b की वैल्यू को x into y into y into y. तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। एचसीएफ क्या होता है, तो एचसीएफ होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि जो दोनों में कॉमन पार्ट होगा वही हमारा क्या होगा, एचसीएफ होगा। तो यहाँ पे कॉमन पार्ट की अगर हम बात करें तो ये कॉमन पार्ट है दोनों में, और ये कॉमन पार्ट है दोनों में, और ये कॉमन पार्ट है। तो यहाँ पे इन दो तीनों को हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यह x into y into y आप ऐसे निकाल सकते हैं, और तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस से आप लिख सकते हैं x एक बार है तो एक बार लिखेंगे, और y कितनी बार है, दो बार है, तो इसके ऊपर पावर लगा देंगे, यानी कि x into y raised power two, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा हो जाता है। और इसकी शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से अगर आप करते हैं इसको सीधा सीधा, तो शॉर्ट ट्रिक इसकी क्या होगी, तो शॉर्ट ट्रिक इसकी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप इसको सीधा देखिए, यहाँ पे x को सबसे पहले देखेंगे तो x में हाईएस्ट पावर नहीं देखनी, यहाँ पे लोवेस्ट पावर देखनी, सबसे छोटी पावर कौन सी है। तो सबसे छोटी पावर यहाँ पे x की, यहाँ पावर कुछ भी नहीं है तो इसकी पावर क्या होती है, वन होती है। तो यहाँ पे एच एफ जब हम निकालेंगे तो x की पावर वन, ठीक है जी। और y की पावर यहाँ पे दोनों में देखेंगे, y की पावर सबसे छोटी कहाँ पे है, तो या यहाँ पे है y की पावर टू। तो हम इसको सीधा ऐसे लिख सकते हैं x into y raised power two, यानी कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number two, question number two क्या है, the LCM of smallest two digit composite number. यहाँ पे बात देखिए, स्मॉलेस्ट जो सबसे छोटा दो डिजिट का कंपोजिट नंबर है, कंपोजिट नंबर को हम कहा कहते हैं भाज्य संख्या। कंपोजिट को क्या कहते हैं, भाज्य संख्या कहते हैं हम हिंदी के अंदर। और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर, देखो यहाँ पे दो डिजिट का सबसे छोटा कंपोजिट नंबर पूछा है और यहाँ पे कहा है स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर जो सबसे छोटा है। तो दोनों में अभाज्य जो भाज्य संख्या है सबसे छोटी और दो अंक की सबसे छोटी भाज्य संख्या, तो दो अंक की जो सबसे छोटी भाज्य संख्या होती है वो होती है टेन। जो सबसे छोटी दो डिजिट की कंपोजिट नंबर होगा यानी कि भाज्य संख्या होगी वो होती है दस। और यहाँ पे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर यानी कि सबसे छोटा जो कंपोजिट नंबर होता है वो होता है चार। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पूछा है एलसीएम, क्या पूछा है, LCM of smallest composite number and smallest composite number, दोनों का एलसीएम क्या होगा। तो यहाँ पे टेन और फोर का एलसीएम हमें बताना है। तो टेन और फोर का एलसीएम इस तरीके से आप ले लीजिए। सबसे पहले टू से डिवाइड होते हैं, टू से डिवाइड करेंगे, टू से टेन डिवाइड हुआ फाइव टाइम्स, टू से फोर को डिवाइड करेंगे टू टाइम्स। अब यहाँ पे ये फाइव और टू किसी एक के टेबल में नहीं आते तो क्या करेंगे, इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यानी कि two into five into two तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा एलसीएम हो जाएगा। तो क्या हो गया, टू फाइव जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी हमारा जो है आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है जी, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा ये, if x equal to three, देखो यहाँ पे x की वैल्यू तीन दी हुई है, one of the root of the quadratic equation, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है एक्स स्क्वायर माइनस के टू के एक्स माइनस के six equal to zero, then the value of k. तो हमें k का मान बताना है कि k का मान क्या होगा। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये दे रखी है, यानी कि द्विघात समीकरण जिसको कहा जाता है, और x की वैल्यू ये कही है, तो हमें k का मान बताना है। तो यहाँ पे सिंपल चीज़ है, जहाँ पे हमें ये वैल्यू x की दे रखी है, तो x की वैल्यू जो हमें थ्री दे रखी है, इस वैल्यू को हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं। तो एक्स स्क्वायर माइनस के टू के एक्स माइनस के सिक्स इक्वल टू जीरो, जहाँ पे x है वहाँ पे हम क्या पुट करते हैं, थ्री। तो यहाँ पे थ्री पुट किया तो इसकी पावर टू है, तो थ्री का स्क्वायर माइनस के टू अपनी जगह है, के भी अपनी जगह है, और इस x की जगह हम थ्री पुट करेंगे, माइनस के सिक्स इक्वल टू जीरो। Three का स्क्वायर कितना हो गया, नाइन हो गया, और यहाँ पे टू और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई होगी, टू थ्री जा सिक्स के हो गया, और ये माइनस सिक्स अपनी जगह है। तो यहाँ पे नाइन और सिक्स ये दोनों कांस्टेंट टर्म हैं, तो दोनों को क्या करेंगे, यहाँ ऐड करेंगे। तो नाइन में सिक्स माइनस सिक्स को ऐड करेंगे तो माइनस नहीं, यहाँ पे प्लस के थ्री बचेंगे और इक्वल टू हो जाएगा हमारा इधर जीरो। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस सिक्स के को यहीं छोड़ेंगे और थ्री को अदर साइड में लेके जाएंगे, तो थ्री अदर साइड में जाएगा तो जाएगा माइनस में, और दोनों साइड में जो माइनस है वो क्या हो जाता है हमारा क्रॉस हो जाता है। तो दोनों साइड के माइनस को हम क्या कर देंगे, क्रॉस कर देंगे। यहाँ पे के की वैल्यू आपकी हो जाएगी थ्री बाई सिक्स और काटने के बाद में हो जाएगी वन बाई टू। तो इनको जब हम काटेंगे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये आ जाएगा वन बाई टू। तो के की वैल्यू आ गई वन बाई टू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, question number four, question number four में यहाँ पे आप देख देख सकते हैं the pair of equations y equal to आपको जीरो दिया है और y equal to minus seven दिया है, और हमसे क्वेश्चन में कहा है कि वन सॉल्यूशन होगा इसका, या दो सॉल्यूशन होंगे, या इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होंगे, या नो सॉल्यूशन होंगे। तो मैंने यहाँ पे जैसे कि आपको यहाँ पे पिक्चर के माध्यम से बताया है कि यहाँ पे ये जो है हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा जो पीली वाली लाइन है वाई एक्सिस है, ये रेड वाली एक्स एक्सिस और वाई ये हमारी पीली वाली जो लाइन है ये वाई एक्सिस है। अब यहाँ पे जब हम बात करते हैं इसको रिप्रेजेंट करने की y equal to zero, तो y equal to zero जो होगा, ये जो हमने ये पॉइंट आपको रिप्रेजेंट करके दिखाई, ये वाला पॉइंट, ये हमारे इस पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है y equal to zero को, यानी कि इससे जो लाइन बनेगी वो ये रेड वाली लाइन इससे बनेगी। और y equal to seven minus seven है तो इससे जो हमारी लाइन बनेगी वो हमारी जो ग्रीन वाली लाइन है, और ये पॉइंट होगा यहाँ पे, और इससे ये हमारी ग्रीन वाली लाइन बनेगी। तो क्या ये दोनों लाइनें एक दूसरे को कहीं पे काटती हैं? एक अगर एक जगह काटती हैं तो वन सॉल्यूशन, अगर दो जगह काटते हैं तो टू सॉल्यूशन, और अगर दोनों एक दूसरे के साथ में हैं तो इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होंगे, अगर नहीं काटती हैं तो नो सॉल्यूशन। क्या ये आपस में काट रही हैं? नहीं काटती हैं, तो इसलिए इसका आंसर होगा नो सॉल्यूशन। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, वैल्यू ऑफ के, के की मान बताना है which for the quadratic equation. ये हमारे क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है और इसके इक्वल रूट्स होंगे। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इसके वैल्यू बतानी है, जीरो होगी, फोर होगी या एट होगी। देखो यहाँ पे जीरो ओनली, एट ओनली और जीरो और एट, तो यहाँ पे हमें चार ऑप्शन दिए हैं, तो चारों ऑप्शन हम यहाँ पे पुट करके देखेंगे। तो यहाँ पे ये वैल्यूज किसकी हैं, यानी कि के की वैल्यूज हैं। अगर हम के की वैल्यूज पहली बार में जीरो पुट करते हैं तो मीन्स यहाँ पे two x square minus के के एक्स और प्लस में के इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम हम क्या पुट कर रहे हैं, इसकी जगह के की जगह जीरो पुट कर रहे हैं। तो यहाँ पे two x square minus के के की जगह हमने जीरो पुट कर दिया, यहाँ पे एक्स है और प्लस में यहाँ पे भी जीरो पुट कर दिया, तो ये वैल्यूज जो है जीरो हो गई हैं। तो यानी कि two x square equal to zero और x square equal to हो जाएगा जीरो बाई टू। तो टू से जीरो को डिवाइड करेंगे तो जीरो हो जाएगा और एक्स का x square equal to यानी कि जीरो है, तो यानी कि एक्स इक्वल टू आपका हो जाएगा जीरो। तो मीन्स एक्स की दोनों वैल्यू इसके लिए जीरो जीरो हो जाएंगी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए। तो ये सेटिस्फाई कर रहा है इसको, यानी कि जीरो वाला सेटिस्फाई कर रहा है। अब जीरो वाला इसमें है और इसमें है, तो यानी कि ये और ये दोनों सेटिस्फाई कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं फिर इसमें एट है तो एट को भी हम यहाँ पे करके देखते हैं। इसके बाद में two x square minus के के एक्स प्लस में के इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पे हम के की जगह एट रख देते हैं, तो two x square minus के एट के एट एक्स हो जाएगा और प्लस में एट इक्वल टू जीरो। तो अगर सब में से हम टू कॉमन लेते हैं तो यहाँ पे बचता है हमारा x square minus के फोर एक्स प्लस में फोर इक्वल टू जीरो। अगर हम इसकी बात करें तो इसके हम दो फैक्टर्स कर सकते हैं, x square minus के टू एक्स माइनस के टू एक्स और प्लस में फोर, यानी कि इस फोर एक्स की जगह हम minus two x minus two x लिख सकते हैं। और यहाँ पे इन दोनों में से हम क्या करेंगे, इनके जोड़े बना लेंगे, इन दोनों के यहाँ से यहाँ तक जोड़ा और यहाँ से यहाँ तक जोड़ा बनाएंगे और इसके बाद में आगे हम इसको हल करेंगे। तो इसके बाद में क्या करेंगे, इन दोनों में से x common आ जाएगा तो यहाँ पे x बच जाएगा और यहाँ पे बच जाएगा टू। ठीक है, इसमें से हम टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पे भी x minus two हमारा बच जाएगा। इसके बाद में यहाँ पे देखते हैं तो ये वाला और ये वाला दोनों सेम है, x minus two, और यहाँ पे भी जो बच रहा है वो भी हमारा यहाँ पे x बचा और यहाँ पे हमारा माइनस टू बचा। तो यहाँ पे अगर आप फैक्टर्स निकालेंगे तो x इक्वल टू टू आएगा दोनों टाइम्स, तो x equal to to, यानी कि यहाँ पे भी x equal to to आ गया और x equal to to आ गया, तो मीन्स इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
क्योंकि अलग अलग नहीं होगा, आठ भी आ रहा है, जीरो भी आ रहा है, तो दोनों जिसमें है तो वही इसका आंसर होगा, यानी कि ये ऑप्शन होगा। अगर चार रख के देखेंगे तो चार इसको सॉल्व नहीं करेगा। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा the distance of point three five from x axis is k unit then value of k. K की वैल्यू हमें यहाँ पे के की वैल्यू किसके इक्वल होगी। देखो अगर हम बात करें थ्री फाइव पॉइंट को अगर हम रिप्रेजेंट करें तो ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया और ये हमारा हो गया वाई एक्सिस। तो अब हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जैसे हम नंबरिंग रखते हैं तो one two three four five इस तरीके से, तो यहाँ पे one two three four and यहाँ पे फाइव हो जाएगा। तो हमें थ्री फाइव अगर पॉइंट रिप्रेजेंट करना है तो एक्स का थ्री, एक्स का थ्री ये यहाँ पे होगा और वाई का फाइव यहाँ पे होगा। तो इन दोनों का पॉइंट जो होगा वो ये होगा, यानी कि थ्री कॉमा फाइव की बात करेंगे तो थ्री कॉमा फाइव ये होगा, यानी कि पहला कोऑर्डिनेट होता है एक्स का और दूसरा कोऑर्डिनेट होता है वाई का। तो इस तरीके से यानी कि पहला कोऑर्डिनेट एक्स का एक्स एक्सिस पे देखेंगे, दूसरा कोऑर्डिनेट वाई का, तो यहाँ पे हम यहाँ देखेंगे और दोनों जहाँ पे मिलेंगे एक्स का यहाँ से यहाँ और वाई का यहाँ, तो ये हो गया हमारा थ्री कॉमा फाइव। तो ये अब यहाँ पे बात की जा रही है कि एक्स एक्सिस से कितनी दूरी पर है, यानी कि एक्स एक्सिस यहाँ से इस लाइन से जो ग्रीन लाइन है, ग्रीन लाइन से कितनी दूरी पर है, तो ग्रीन लाइन से one two three four five, तो यानी कि फाइव यूनिट, यूनिट कहा जाता है यहाँ पे, इसको कहा जाएगा फाइव यूनिट। तो ये फाइव यूनिट की डिस्टेंस है इसके बीच में। अगर ऐसा पॉइंट अगर इसके वाई एक्सिस के लिए पूछा जाता तो यहाँ पे थ्री आ जाता, मतलब यहाँ पे जिस एक्सिस के लिए पूछा जा रहा है तो उस एक्सिस के नंबर को छोड़ के जो दो दूसरा उसके साथ में है वही आंसर होता है। एक्सिस, एक्स एक्सिस के लिए पूछा तो ये फाइव होगा और वाई एक्सिस के लिए पूछते तो फिर हमारा थ्री आंसर हो जाता। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आगे हमारे पास में ये सवाल हैं दो। यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे हमारे पास ट्रायंगल है ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर, और हमारे पास में कहा कि ए बी क्यू आर के इक्वल है, तो यहाँ पे हम नाम दे देते हैं सबसे पहले ए बी सी और इसका दे दिया हमने पी क्यू और आर, ये हमने इसके नाम दे दिए। अब इसके बाद में हमसे कहा जा रहा है, इसके बाद में हमसे कहा जा रहा है कि यहाँ पे ए बी जो है क्यू, यहाँ पे A B upon Q R है, तो यानी कि ए बी जो है ये वाली लाइन, तो इसको मैं दूसरा पेन चेंज कर लेते हैं यहाँ पे, हाँ जी, ये ए बी जो लाइन है ये वाली, ये किसके इक्वल है, ये क्यू आर के इक्वल है, इसके, इस क्यू आर के इक्वल है। और इसके बाद में B C upon P R है, तो बी सी किसके, यानी कि ये बी सी जो है ये पी आर के इक्वल है, तो यानी कि ये इसके इक्वल हो गई। और इसके बाद में सी अपॉन पी क्यू है, तो इसका मीन्स हो गया कि जो ये थर्ड साइड है ये, ये वाली इसके इक्वल हो गई। तो इसका मतलब हो गया, अब आपको मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, तो इसका मीन्स हो गया कि जो ए है, जो ए है वो हमारा किसके इक्वल है, क्यू के इक्वल है, और जो बी हमारा है वो किसके इक्वल है, हमारा यहाँ पे आर के इक्वल है, और जो सी है हमारा वो किसके इक्वल है, वो हमारा पी के इक्वल है। तो मीन्स इसमें आप देख लीजिए जहाँ पे ये सेटिस्फाई कर रहा है कि ए, ए, ए यहाँ पे क्यू के इक्वल है, ठीक है जी, ए हमारा, ए हमारा क्यू के इक्वल है और बी हमारा आर के इक्वल है, तो ये बी जो है आर के इक्वल है, यानी कि उस, उसी नंबर पे आ रहा है, और इसके बाद में जो पी है वो हमारा सी के इक्वल आ रहा है, तो मीन्स इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 8, which of the following is not a similarity criteria of triangle. जो दो ट्रायंगल्स की क्राइटेरिया की बात की जाती है, सिमिलरिटी क्राइटेरिया क्या होता है, सिमिलरिटी क्राइटेरिया की अगर बात करें तो ये एंगल एंगल की बात करते हैं, तो अगर दो एंगल इक्वल होते हैं, अगर ये एंगल इसके इक्वल हो और ये एंगल इसके इक्वल हो तो मीन्स ये सिमिलर होंगे दोनों के दोनों ट्रायंगल्स। और ये, ये भी इसी को, इसी का दूसरा नाम है, तो ये दोनों के दोनों तो यानी कि इसको सेटिस्फाई करेंगे ही करेंगे। इसके बाद में ये जो, अ, साइड एंगल साइड वाला है ये भी इसको सेटिस्फाई करेगा, ये भी इसको सेटिस्फाई करेगा, यानी कि एक दो साइड इक्वल है और एक एंगल इक्वल है तो ये भी सेटिस्फाई करेगा। सेटिस्फाई कौन सा नहीं करेगा, तो ये वाला जो है आर एच एस इसको सेटिस्फाई नहीं करता, यानी कि सिमिलरिटी क्राइटेरिया के अंदर ये ऑप्शन नहीं आएगा, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो करेक्ट आंसर की बात की जाएगी तो यही इसका आंसर होगा, ऑप्शन डी। आगे यहाँ पे question number 9, in figure if T P equal to T Q, यहाँ पे आपको ये टी पी और टी क्यू, ये देखो ये टेंजेंट कहलाती हैं, इनको स्पर्श रेखाएँ कहा जाता है हिंदी के अंदर। इन दोनों की जो लंबाई यहाँ है, are the two tangent और to a circle which with centre O, यहाँ पे सेंटर ओ है और ये जो एक बाहरी पॉइंट से किसी भी सर्कल पे दो जो टेंजेंट लाइन खींची जाती है यानी स्पर्श रेखाएँ खींची जाती हैं तो उनकी लंबाइयाँ बराबर होती हैं, तो ये दोनों के दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। इसके बाद में यहाँ पे हमें देखो सेंटर का एंगल यहाँ पे 110 डिग्री कहा है, तो हमें ये एंगल फाइंड करना है कि ये एंगल कितना होगा। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, एंगल पी जो यहाँ होगा ये राइट एंगल होगा, कितना होगा, 90 डिग्री होगा। ऐसे ही ये जो क्यू होगा ये भी 90 डिग्री होगा, क्योंकि जो स्पर्श रेखा होती है वो किस पे काटती है, 90 डिग्री पे काटती है। अगर ये क्वाड्रिलेटरल हमारा बनता है तो इस क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगलों का सम होता है 360, इसमें से 90 और 90 यानी कि 180 हमें ऑलरेडी दे रखा है, तो ये और ये जी यानी कि एंगल ओ और एंगल टी इन दोनों का सम यानी कि एंगल ओ प्लस में एंगल टी इन दोनों का सम 180 डिग्री के इक्वल होगा। अगर आपको एंगल ओ 110 डिग्री दे रखा है तो इसका मतलब हो गया कि एंगल टी आपका कितना हो जाएगा, सत्तर डिग्री हो जाएगा। कैसे? एंगल टी इक्वल टू एक सौ अस्सी डिग्री माइनस के एक सौ दस डिग्री, तो एक सौ अस्सी डिग्री में से एक सौ दस डिग्री को घटाएंगे तो यहाँ पे आपके पास बच जाएगा सेवेंटी डिग्री आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि एंगल टी जो आएगा आपका सेवेंटी डिग्री होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है बच्चों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी, यहाँ पे है question number ten, if cos A four upon five दे रखा है, तो यहाँ पे एक फॉर्मूला याद रखना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो इसके बेस पे आप यहाँ पे, और इसके बाद में सोना चांदी तोल, तो ऊपर से नीचे की तरफ अगर आप देखते हैं तो ये पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल सोना चांदी तोल, तो इसके हिसाब से अगर आप देखें कॉस ए की वैल्यू क्या होगी, तो कॉस ए की वैल्यू होती है जो सेंटर वाली वैल्यू होती है ये वाली वैल्यू, यानी कि P up, B upon H, B upon H ये कॉस के इक्वल होती है। तो मीन्स आपको ऑलरेडी गिवन है कि कॉस की वैल्यू, कॉस ए की वैल्यू फोर अपॉन फाइव आपको दे रखी है, तो मीन्स आप यहाँ पे ए रख लीजिए, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये आपका सी हो गया, इस तरीके से आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे जब बे यहाँ पे ये एंगल एक्यूट एंगल यहाँ बन रहा है तो मीन्स बेस हमारा ये हो गया, परपेंडिकुलर हमारा ये हो गया, और हाइपोटेनस हमारा जो 90 के अपोजिट में होता है वो नाइन, अगर 90 हमारा यहाँ पे होगा तो इसके अपोजिट में जो होगा ये हाइपोटेनस होगा। और जहाँ बेस बनता है बेस के साथ ये जो एक्यूट एंगल बनता है वो बेस होता है, और उसके अपोजिट में जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं बेस और हाइपोटेनस। बेस और आपको हाइपोटेनस दे रखा है, यानी कि बेस आपको दे रखा है चार, तो इसकी जगह चार रख देंगे, और हाइपोटेनस यानी कि पाँच दे रखा। अगर यहाँ चार और पाँच का कॉम्बिनेशन बैठ रहा है, हाइपोटेनस पाँच हो और कोई दूसरी साइड चार हो तो तीसरी साइड जो होगी वो तीस तीन होती है। ये यानी कि पाइथागोरस ट्रिपलेट के माध्यम से ये हम कर सकते हैं, ये होता है। तो अब हमें पूछा है कि टेन ए की वैल्यू क्या होगी, तो टेन ए की वैल्यू इसके माध्यम से होती है पी अपॉन बी। तो टेन की वैल्यू होती है, टेन ए की वैल्यू होती है पी अपॉन बी। तो इसमें परपेंडिकुलर क्या है, परपेंडिकुलर हमारा आ गया तीन और बेस क्या है हमारा चार, तो बेस हमारा चार है, ठीक है। तो टेन ए की वैल्यू हो गई हमारी तीन बटे चार, तो ये तीन बटे चार कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। If the height of the tower, यहाँ कोई टावर दे रखा है उसकी height equal to the length of the shadow, जो इसकी शेडो पड़ रही है, यानी कि शेडो यहाँ पे जमीन पे ये जो शेडो पड़ रही है ये वाली, तो ये शेडो इसके इक्वल है, जो इसकी हाइट है ये वाली और इसकी जो शेडो पड़ रही है यहाँ जमीन पे, इन दोनों की जो लेंथ है वो क्या है, इक्वल है, तो मीन्स ये वाली साइड इसके इक्वल है। Then the angle of elevation, तो एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होगा, अगर दो साइड कभी भी राइट एंगल ट्रायंगल में इक्वल हैं तो वो कितने का होगा angle of elevation, angle of elevation होगा 45 का। कितने का होगा, 45 का। तो यहाँ पे अगर आपसे कहा कि ये साइड इसके इक्वल है और यहाँ राइट एंगल बन रहा है तो मीन्स ये एंगल 40, 45, 45 के होंगे, दोनों दोनों 45 डिग्री और 45 डिग्री के होंगे, क्योंकि तीनों एंगलों का सम होता है 90 डिग्री। जब ये दोनों एंगल इक्वल, जब ये साइड इक्वल है तो इनके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं, यानी कि उनके सामने के जो कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं। जब ये 45 45 के दोनों के दोनों हो जाएंगे। ठीक है, बात समझ में आई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था 1 minus cos square A is equal to, ये किसके इक्वल है, तो यहाँ आपको एक फॉर्मूला बताया था साइन स्क्वायर ए प्लस में cos square A is equal to 1 होता है। अगर आप यहाँ पे साइन स्क्वायर ए को यहीं रखते हैं तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं 1 माइनस कॉस स्क्वायर ए, क्योंकि आप इसको अदर साइड में लेके जाएंगे तो ये माइनस में जाएगा। तो यहाँ पे ये पूछा है कि 1 माइनस कॉस स्क्वायर ए किसके इक्वल होगा, तो ये होगा साइन स्क्वायर ए, इसमें साइन स्क्वायर है ऑप्शन ए पे, तो यही हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पे हमसे कहा क्वेश्चन नंबर 13 में the radius of a circle, देखो यहाँ पे रेडियस ऑफ सर्कल, ये सर्कल है, इसकी रेडियस यहाँ से यहाँ रेडियस की बात की जा रही है, सेंटर ये है हो गया हमारा, और जो रेडियस है same as the same as the side of square, जो इसकी स्क्वायर की साइड है यानी कि उसके इक्वल है, तो साइड स्क्वायर की साइड को हमने ए मान लिया, इसको आर मान लिया, तो मीन्स are जो है ए के इक्वल है, रेडियस और ए हमारे दोनों के दोनों इक्वल हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि पेरीमीटर का रेशियो क्या होगा, जो पेरीमीटर होता है यानी कि परिमाप जो होगा वो वो यानी कि किसके इक्वल होगा इनमें से चारों में से। तो सबसे पहले यहाँ पे सर्कल कहा है तो सर्कल का पेरीमीटर क्या होता है यानी कि सर्कमफ्रेंस कहा जाता है, तो सर्कल का होता है टू पाई are, और इसको इक्वल रखेंगे किसके, यानी कि स्क्वायर का पेरीमीटर निकालेंगे। स्क्वायर का पेरीमीटर क्या होता है, फोर इंटू साइड। और मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया कि यहाँ क्वेश्चन में इन्होंने कहा कि दोनों इक्वल हैं ए और आर, तो ए और आर अगर इक्वल हैं तो मीन्स ये दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे, ए और आर दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे। टू से ये फोर कट जाएगा टू टाइम्स, तो इधर बच जाएगा पाई और इधर बच जाएगा टू, तो आप इसको पाई रेशो टू कह सकते हैं। तो यानी कि ऑप्शन नंबर ये सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है जी, तो ये हमारा सवाल सॉल्व हो गया, तो नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। यहाँ पे है question number 14, the area of a circle. Area of a circle आपको इतना दे रखा है तो रेडियस हमें फाइंड करनी है। तो यहाँ पे एरिया ऑफ सर्कल अगर गिवन है, जो गिवन होता है उसी का हमें फॉर्मूला लगाना है। तो एरिया ऑफ सर्कल क्या होगा, एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, ये हमें दे रखा है और इसी का हमने फॉर्मूला लगाया और इसको हम इसके सामने यहाँ पे लिख देंगे। तो पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात होती है, और आर की वैल्यू हमें नहीं दे रखी तो ये सेम एच डी जैसे लिखेंगे और 154 यहाँ पे रहेगा। तो आर स्क्वायर को यहीं छोड़ेंगे, 154 अपनी जगह रहेगा और इसको बाईस बटे सात को इधर लेके जाएंगे तो सेवन ऊपर चला जाएगा और यहाँ पे बाईस नीचे आ जाएगा। और फिर इसके बाद में क्या करेंगे, इस बाईस से अगर आप इस 154 को यानी कि डिवाइड करेंगे तो सेवन टाइम्स आएगा। कितने बार आएगा, सेवन टाइम्स। और यहाँ पे आर स्क्वायर आपका आ गया सेवन इंटू सेवन, तो आर स्क्वायर का मतलब यानी कि डबल, जैसे सेवन इंटू सेवन, तो इसको आर को भी हम दो बार लिख सकते हैं। तो आर की वैल्यू कितनी हो गई, यानी कि हमारी हो गई आर की वैल्यू सात हमारी हो गई। तो यहाँ पे है सेवन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में अगर हम देखें तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में when a dice is thrown once, एक डाइस को एक बार फेंका जाता है, probability of getting an even number less than four, यानी कि देखो अगर हम नंबरिंग की बात करें तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स यही नंबर्स आते हैं, लेकिन इवन नंबर्स की बात की जा रही है तो इवन नंबर्स यहाँ पे हमारे पास में तीन होते हैं, एक दो और तीन। लेकिन अब यहाँ पे बात की जा रही है कि चार से नीचे वाले नंबर में इवन नंबर कौन सा होगा, तो चार यहाँ पे है तो चार से छोटा इवन नंबर केवल यानी कि सम संख्या हमारी केवल दो होती है। तो कितनी संख्या होती है, एक। कितनी संख्या है, दो, यानी कि कितनी संख्याएं हैं, यानी कि केवल एक संख्या है। और टोटल संख्या कितनी है ये one two three four five six, total कितनी है सिक्स, तो वन बाई सिक्स ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है जी, तो नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। Question number sixteen, for the following distribution class interval ये हमें दे रखा है, क्लास दे, दे रखी है, फ्रीक्वेंसी हमें दे रखी है, तो lower limit of a modal class, modal class की लोअर लिमिट हमें बतानी है। तो मॉडल क्लास होता है यानी कि जिसकी वैल्यू फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हो, फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे टेन है, यहाँ फिफ्टीन, ट्वेल्व, यहाँ ट्वेंटी, यहाँ नाइन, तो ट्वेंटी सबसे ज़्यादा है। तो इसके सामने लोअर लिमिट की बात की जा रही है तो ये अपर लिमिट है और ये हमारी लोअर लिमिट है, तो ये फिफ्टीन जो है लोअर लिमिट होगी, तो ये आंसर ए, ये फिफ्टीन लोअर लिमिट हो गया, ये आंसर हो गया। आगे यहाँ पे सेवनटीन क्वेश्चन नंबर में ए रेक्टेंगल शीट, एक रेक्टेंगुलर शीट है, पेपर चालीस सेंटीमीटर और बाईस सेंटीमीटर की जो रेक्टेंगुलर शीट दे रखी है, तो यानी कि चालीस सेंटीमीटर ये है 40 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है और 20 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई है। और यहाँ पे रोल्ड किया जाता है होलो सिलेंडर में, इसको होलो सिलेंडर मीन्स इस तरीके से एक सिलेंडर है उसमें इसको रोल किया जाता है और इसकी हाइट है 40, तो इसकी हाइट भी 40 है और इसकी हाइट भी कितनी है, 40 सेंटीमीटर हमने ले ली। इसकी 40 है तो मीन्स यहाँ पे इस हिस्से को रोल किया जा रहा है, जो नीचे वाला हिस्सा है या ये ऊपर वाला हिस्सा, इसकी साइड से उसको रोल किया जा रहा है, इस तरीके से रोल किया जा रहा है। तो इस तरीके से रोल करने पे यानी कि जो यहाँ सर्कल बन रहा है, ये इस सर्कल यानी कि जो ये 20 है वो सर्कल में बदल गया, इसमें बदला तो ये 20 जो है इस तरीके से सर्कल में बदल गया, यानी कि यहाँ से अगर हम शुरू करते हैं तो यहाँ तक की जो लेंथ होगी वो 20 होगी। और ये जो है क्या बन गया हमारा सर्कल, और सर्कल का ये क्या होता है, सरकमफ्रेंस होता है। सरकमफ्रेंस क्या होता है, यानी कि इसका, इसकी परिधि, तो वो होती है टू पाई are, तो ये 20 के इक्वल हो जाएगी क्योंकि ये 20 के ही लेंथ के इक्वल है। तो यहाँ 2 से अगर आप इसको डिवाइड करेंगे या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, तो यहाँ पे 2 गुणा के इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए बाईस बटे सात और आर को यहीं रहने दीजिए, 20 इधर रख दीजिए। इसके बाद में आर, आर यहीं पे रहने दीजिए और इनको इधर लेके जाइए, तो 20 गुणा के 7 गुणा के ये अपॉन में चला जाएगा, तो 2 गुणा के 22, सॉरी ये 20 नहीं है, ये 22 है, सॉरी ये यहाँ पे देखो ये बी बाईस है तो ये भी 22 ही रखेंगे, यहाँ पे ये भी 22 ही है, 22 है। तो यहाँ से 22 से जो है 22 कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ आर की वैल्यू हो जाएगी seven by two. Seven by two का मीन्स क्या हो गया, यानी कि आर की वैल्यू हो गई सेवन बाई टू, तो इसको हम कह सकते हैं 3.5 भी हम इसको कह सकते हैं। तो 3.5 कहाँ पे है, ये ऑप्शन नंबर ए पे हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर 18 में, क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, consider the following frequency distribution. Frequency distribution की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें मीडियन क्लास की बात कर रहे हैं, तो मीडियन क्लास बताना है। तो यहाँ पे हमें क्लास दे रखा है तो हम ऐसे लिखेंगे, सबसे पहले क्लास हो गया यहाँ पे, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी हो गई और हमें एक कॉलम और बनाना पड़ेगा सी एफ। तो ये कॉलम हमें यहाँ पे अपनी तरफ से क्रिएट करना पड़ेगा। जो यहाँ पे दे रखा उसको सबसे पहले आप यहाँ पे लिख लीजिए जीरो सिक्स सिक्स से ट्वेल्व, ट्वेल्व से एटीन और एटीन से ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर से थर्टी। सबसे पहले आप यहाँ पे लिख लेंगे इसको, फिर इसके बाद में यहाँ पे ट्वेल्व है, टेन है, फिफ्टीन है, एट है, इलेवन है। यहाँ पे इन सब का यहाँ पे टोटल कर देंगे। आप क्या करेंगे, टोटल कर देंगे। टोटल कितना हो जाएगा इसका, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, इनका इस तरीके से सी एफ निकालेंगे। तो सबसे पहले ट्वेल्व लिखेंगे, ट्वेल्व में टेन को ऐड करेंगे तो ट्वेंटी टू, फिर ट्वेंटी टू में फिफ्टीन को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में एट को ऐड करेंगे फोर्टी फाइव हो जाएगा, फोर्टी फाइव में इलेवन को ऐड करेंगे तो फिफ्टी सिक्स, तो ये फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। तो फिफ्टी सिक्स इनका सम जो होगा वो भी फिफ्टी सिक्स होगा। तो मीन्स यहाँ पे एन हमारा कितना है, फिफ्टी सिक्स है, और एन बाई टू क्या होगा, एन बाई टू यानी कि हमारा हो जाएगा ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट यहाँ पे सी एफ वाली लाइन में देखिए, सी एफ वाली लाइन में फिफ्टी एट कहाँ पे आएगा, फिफ्टी सॉरी इसमें सी एफ वाली लाइन में ट्वेंटी एट कहाँ पे आएगा। तो ट्वेंटी एट की बात करें तो ट्वेल्व, ट्वेंटी टू, थर्टी सेवन, तो ट्वेंटी एट थर्टी सेवन में इंक्लूड है, तो थर्टी सेवन में इंक्लूड है, तो इसके जस्ट सामने वाली जो रो में यहाँ पे लोअर लिमिट और अपर लिमिट होगी वही आंसर होगा। तो यानी कि ट्वेल्व डैश एटीन जो है, ट्वेल्व से एटीन, यही आपका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे यहाँ पे बात करें क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एसरेशन दे रखा है आपका, the point zero four lies on Y axis, ये बिल्कुल सही है। और यहाँ पे x coordinate of a point on Y axis is zero, ये भी सही है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो पहला एसरेशन है कि जीरो फोर जो है वाई एक्सिस पे है, बिल्कुल सही है, और एक्स कोऑर्डिनेट जो होगा वो वाई एक्सिस पे जीरो होता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो यानी कि दोनों सही हैं, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है जी, रीजन भी सही है और हमारा जो एसरेशन है वो भी सही है, दोनों सही है, और जो रीजन है वो उसको करेक्ट एक्सप्लेनेशन करता है। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करें तो यहाँ पे H C F of five five, H C F five है और प्रोडक्ट ऑफ दो नंबर्स का जो प्रोडक्ट है वो वन फिफ्टी है, और एलसीएम की बात करें तो एलसीएम हमें फोर्टी दे रखा है। ये तो एसरेशन में कहा है, रीजन में कहा है कि जो एच सी एफ इंटू यानी दो नंबर्स का एच सी एफ और एलसीएम जो होता है वो दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन के इक्वल होता है। तो ये जो है करेक्ट है, रीजन करेक्ट है हमारा। और अगर हम इनकी बात करें तो एच सी एफ और एलसीएम का मल्टीप्लिकेशन कर लें तो यहाँ पे फाइव और इंटू फोर्टी अगर हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, हमारा हो जाएगा टू हंड्रेड। लेकिन इनका प्रोडक्ट जो है दो नंबर्स का प्रोडक्ट ऑलरेडी वन फिफ्टी का है, तो वन फिफ्टी और टू हंड्रेड क्या इक्वल है, नॉट इक्वल है। तो नॉट इक्वल है तो यानी कि पहली जो एसरेशन है वो यानी कि गलत है, रॉन्ग है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर डी होगा इसके लिए, option number D, assertion is false but reason is is true, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है कि सभी बच्चों को ये सवाल समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये सवाल समझ में आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और और सबसे ज़्यादा इन सवालों को आप अच्छी तरीके से यानी कि बार-बार करके देखें तो आपको इस तरीके के सवाल जो भी होंगे वो समझ में आ जाएंगे। तो स्टैंडर्ड का पेपर भी हम आपके लिए लेके आएंगे, तो सभी बच्चे हमारे साथ में बने रहें नेक्स्ट वीडियो तक। तब तक के लिए गुड बाय।